Hello everyone, welcome to our YouTube channel Free UPSC Preparation. हम बात कर रहे हैं New Horizons of Public Administration by Mohit Bhattacharya book के बारे में। चैप्टर फिफ्थ का पार्ट थ्री आज हम कवर करेंगे, जिसमें हम मैक्स वेबर के क्रिटिक्स और ब्यूरोक्रेसी में जेंडर इशू जो है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये लेक्चर। बट अगर अभी तक आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं इस बुक से रिलेटेड तो पहले वो देखिए, ओके। एंड चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएँ आपको ये हमारा इनिशिएटिव कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं Critiques of Weber and issues of gender in bureaucracy. सबसे पहले वेबर की थ्योरी को थोड़ा सा एनालाइज करते हैं। तीन आस्पेक्ट उभर के आते हैं वेबर की थ्योरी को, वो पढ़ते हैं। डेविड बीथम अपनी एक, उनका एक वर्क है Max Weber and the theory of modern politics. उस वर्क में ये बताते हैं कि वेबर की थ्योरी के तीन आस्पेक्ट हैं और वो तीन आस्पेक्ट कौन से हैं। सबसे पहला, ब्यूरोक्रेसी को वो एक टेक्निकल एफिशिएंट इंस्ट्रूमेंट की तरह देखते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन का एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो टेक्निकली एफिशिएंट है, ठीक है। तो इसमें उनका जो ध्यान है वो रहता है कि ब्यूरोक्रेसी के टेक्निकल और इंस्ट्रूमेंटल नेचर पे, कि ये एक इंस्ट्रूमेंट है। क्लियर। जब बात आती है ना instrumental role of the bureaucracy, that means bureaucracy as an instrument of administration. Second जो एस्पेक्ट वो बताते हैं वो ये कि ब्यूरोक्रेसी की टेंडेंसी क्या होती है कि वो अपने काम से आगे बढ़कर, वो अपने इंस्ट्रूमेंटल फंक्शन से आगे निकल करके अपने आप को सोसाइटी में एक सेपरेट फोर्स की तरह इस्टेब्लिश करती है, अपने आप को एक अलग से एलिट, एक अलग बॉडी बना, बनाने की कोशिश करती है। यानी कि एक ऐसी, एक ऐसे स्ट्रक्चर जिसको आप तोड़ नहीं सकते, इसको ख़त्म नहीं कर सकते, हार्डेस्ट टू डिस्ट्रॉय हो जाएगी। तो ब्यूरोक्रेसी की टेंडेंसी है कि वो अपने बताए गए काम से आगे बढ़ कर के एक सेपरेट फोर्स की तरह इस्टेब्लिश होती है सोसाइटी में। तीसरा कॉन्सेप्ट क्या है कि जैसी सोसाइटी होगी ना वैसी ब्यूरोक्रेसी होगी, जैसा सोशल स्ट्रक्चर वैसी bureaucracy. It was unable to free itself from the outlook of social classes from which it was recruited and from it was, uh, and to which it was recru-, uh, recruited. जिस सोसाइटी से आप रिक्रूट किए गए हो और जिस सोसाइटी के लिए आप रिक्रूट किए गए हो, तो जैसी सोसाइटी होगी वैसा ही ब्यूरोक्रेसी का नेचर होगा। ये एस्पेक्ट सामने आएगा जब हम पढ़ेंगे issues of gender in bureaucracy उस टॉपिक में। ओके, तो पहला कॉन्सेप्ट क्या था कि ब्यूरोक्रेसी एक टेक्निकली एफिशिएंट इंस्ट्रूमेंट है एडमिनिस्ट्रेशन का। सेकंड एस्पेक्ट क्या था कि ब्यूरोक्रेसी अपने आप को एक सेपरेट फोर्स की तरह इस्टेब्लिश करने की कोशिश करती है। एंड थर्ड क्या था कि ब्यूरोक्रेसी जैसी सोसाइटी होगी वैसी ही ब्यूरोक्रेसी का नेचर आपको देखने को मिलेगा। फिर बात करते हैं एल्फ्रेड डायमंड कहते हैं कि Weber's treatment of bureaucracy reflect a dualism in his thought. दो तरीके की बात करते हैं वेबर अपनी बात, अपनी ब्यूरोक्रेसी की थ्योरी में। क्या कहते हैं वो, एक तो ये, अब आप ये समझिए कि एक तो उन्होंने आइडियल टाइप इस्टेब्लिश करने की कोशिश की है और दूसरा रियल क्या है, तो ये हुआ ना ड्यूअलिज्म। आइडियल में तो वो क्या कहते हैं कि ब्यूरोक्रेसी ना एक न्यूट्रल टूल है, वो जैसा आपने बताया वैसा काम करेगी, लेकिन उसका खुद का जो एक्सपीरियंस रहा, उनका सॉरी उनका जो खुद का एक्सपीरियंस रहा मैक्स वेबर का, वो एक्सपीरियंस उन्हें कन्विंस करता है, उन्हें बताता है कि ब्यूरोक्रेसी अपने आप को एक सेपरेट फोर्स मानती है, अपने पावर इंटरेस्ट को फुलफिल करने की कोशिश करती है, and bureaucracy might threaten the mastery of political leadership. ये दो तरीके के थॉट जो है अलग-अलग थॉट उसके सामने आते हैं। Then max weber अपने, जब उन्होंने एक आइडियल स्टेट ऑफ ब्यूरोक्रेसी बताया ना, आइडियल टाइप ऑफ ब्यूरोक्रेसी, तो उन्हें जो जैसी ब्यूरोक्रेसी थी, जो प्रेजेंट डे थी, जो रियल में चल रही है, रियलिटी में जैसी ब्यूरोक्रेसी है, वो किस तरीके से पावर को एक्यूमुलेट करती है और उस ब्यूरोक्रेसी को कैसे आप रोक सकते हो टू एक्यूमुलेट द पावर, इस पे वेबर ने बहुत सोचा, how to prevent the inherent tendency of bureaucracy to accumulate the power. इस पे क्या हुआ, एल्ब्रो बताते हैं कि वेबर ने बहुत सारे मैकेनिज्म बताए जिससे उन्होंने एक बीस्ट क्रिएट करके दिया आपको, लेकिन इस बीस्ट को कंट्रोल करने की उन्होंने तरीके बताए हैं, कुछ मैकेनिज्म बताए हैं। टोटल पाँच मैकेनिज्म है, वो हम आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। इससे क्या होगा, it will limit the scope of systems of authority generally and bureaucracy in particular, कि अथॉरिटी को कैसे आप कंट्रोल में कर सकते हो, अथॉरिटी पे कैसे चेक कर सकते हो, दूसरा ब्यूरोक्रेसी, पर्टिकुलर ब्यूरोक्रेसी को आप कैसे कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। तो वो कौन-कौन से पाँच मेथड हैं, वो है सबसे पहला तो collegiality, then separation of power, then amateur administration, direct democracy and representation. One by one देखते हैं। आपने कॉलेजियम सिस्टम का नाम सुना होगा। जब हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की बात करते हैं तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में जैसे जजेस का सिलेक्शन होता है वो कॉलेजियम की रिकमेंडेशन पे होता है। तो कॉलेजियम क्या होता है या कॉलेजियलिटी क्या होता है कि जब कलीग किसी काम को लेकर के रिस्पॉन्सिबिलिटी शेयर करते हैं कि सब इक्वल हैं, चार से पाँच पर्सन मिल करके किसी चीज़ को डिसाइड कर रहे हैं, ठीक है, या फिर जितने भी मोर देन फाइव और, अ, मोर देन टेन भी हो सकते हैं। बट इसका जो इनहेरेंट आइडिया है वो क्या है कि as soon as more than one person would be involve in decision making the collegial principle would come into being. अब हमारे यहाँ क्या है कि कैबिनेट डिसीजन लेती है, कैबिनेट नहीं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर डिसीजन लेती है। तो वो क्या है, एक पर्सन के पास पावर नहीं है, वो पावर किस में बंट गई, सब इक्वल हैं, ठीक है, सब मिनिस्टर्स हैं और वो पावर जो डिस्ट्रीब्यूट हो गए, डिसीजन मेकिंग पावर, इसको बोलते हैं कोलेजियलिटी। इसके अलग अलग फॉर्म निकल के आते हैं, जैसे रोमन कॉन्सुलेट हुआ करता था, ब्रिटिश कैबिनेट है, सीनेट है या पार्लियामेंट्स हैं। ठीक, इसकी एडवांटेज ये है कि it will limit the power of bureaucracy, but इसके डिसएडवांटेज क्या है कि जो डिसीजन लेने की स्पीड है वो स्लो हो जाएगी और रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन उठाएगा, इसमें भी प्रॉब्लम आ रही है। अब हम कह देते हैं कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन एक्चुअल में उसमें तो काफ़ी बंदे हैं ना, उसके एक्चुअल में कौन रिस्पॉन्सिबल है वो थोड़ी सी प्रॉब्लम है फिक्स करने में। ठीक, सेकेंड प्रिंसिपल निकल के आते हैं सेपरेशन ऑफ पावर। ये हम सबने सुना है कि जब हम रिस्पॉन्सिबिलिटी को डिवाइड कर देते हैं, responsibility for same function divided between two और मोर बॉडीज, तब हम क्या कहते हैं, सेपरेशन ऑफ पावर। इसमें क्या है, जब हम आ, जैसे आप अगर समझें, वापस मैं लेके जाऊंगी मैं, ये है कि between colleagues, between human being अगर पावर डिवाइड होती है तो उसको बोलते हैं कोलेजियलिटी, और अगर बॉडीज़ के बीच में पावर का डिवीजन हो रहा है that is separation of power, right. जैसे separation of power between legislature and executive, separation of power between executive and judiciary, right. तो ये क्या होता है, separation of power between president and parliament. तो एग्जाम्पल क्या है इसका, सबसे बेस्ट एग्जाम्पल, जैसे बजट को लेकर के ब्रिटिश मोनार्क और पार्लियामेंट में सेपरेशन ऑफ पावर है। हमारे यहाँ क्या है कि बजट प्रिपेयर कौन करता है, एग्जीक्यूटिव्स करते हैं, ठीक है। उसको प्रेजेंट कौन करता है, मान लीजिए प्रेसिडेंट, उसको प्रेसिडेंट की मर्जी से वो पार्लियामेंट में पेश किया जाता है और फिर उसके ऊपर काम कौन करती है, लेजिस्लेचर करती है, ठीक। तो वैसा ही ब्रिटेन के अंदर होता है, मोनार्क एंड पार्लियामेंट के बीच में रिलेशन है। लेकिन वेबर कहते हैं कि in this kind of arrangement a compromise has to be reached between the involve bodies. हमें भी पता है कि अगर ऐसा सिस्टम काम करना है तो दो बॉडी हैं, इक्वली पावरफुल बॉडीज़ हैं, उनके बीच में आपने सेपरेशन ऑफ पावर कर दी कि मैंने आपकी पावर बांट दी, तो ये क्या होगा, एक कॉम्प्रोमाइज़ आपको स्टैब्लिश करना पड़ेगा वहाँ पे। अकॉर्डिंग टू वेबर ये अनस्टेबल सिस्टम है, ठीक है। थर्ड आता है आपका इमेच्योर एडमिनिस्ट्रेशन। आपको जॉब नहीं मिली, ठीक है, आपकी फैमिली इनकम भी सही है, खेती वगैरह करते हैं आप या जो भी बिजनेस है आपका फैमिली बिजनेस है, अब आपके पास फ्री टाइम है तो आप फ्री टाइम में जा कर के गवर्नमेंट का काम कर सकते हो। गवर्नमेंट आपको इसके लिए पे नहीं करेगी, कोई सैलरी नहीं देगी, जस्ट आपके पास फ्री टाइम है, आज आप अपनी हॉबी के तौर पे गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन में पार्टिसिपेट कर सकते हो, ठीक है। तो ये कहता है कि it refers to a situation when the government does not pay its administrator, आपको कोई सैलरी कुछ पेमेंट कुछ नहीं मिलेगा। It and depends upon those who have the resources to permit their spending time the unremunerated activity.
मेरे पास रिसोर्सेज है, मेरी इनकम आ रही है सही से, दूसरे तरीके से मेरी जो भी है, मतलब मेरे बिजनेस या फिर आ, मेरी फैमिली इनकम सही है, मेरे पास फ्री टाइम है, now I can spend that free time कि मैं जा कर के गवर्नमेंट का काम करूँ, ठीक है। बट हमें भी पता है ऐसा एडमिनिस्ट्रेशन मतलब उसकी क्वालिटी बिल्कुल ही ख़राब निकल के आएगी। So this system is no match for administration by professionals and experts under condition of modern society. फिर बात करते हैं डायरेक्ट डेमोक्रेसी। डायरेक्ट डेमोक्रेसी क्या है कि लोगों के लिए आपको अकाउंटेबल होना है। इट अंडरलाई द आइडिया, मतलब इसके नीचे जो आइडिया है बेसिकली, जिस आइडिया पे ये बेस्ड है वो क्या है कि the administration has been to place the, sorry, the underlying idea has been to place the officials, to place the administration, to place the bureaucracy under the guidance of an assembly to ensure their accountability to the people. उन्होंने क्या किया, एडमिनिस्ट्रेशन को या ब्यूरोक्रेसी को डायरेक्ट लोगों के लिए अकाउंटेबल बना दिया। एंड देन आता है रिप्रेजेंटेशन। ये वेबर के हिसाब से सबसे बढ़िया है। ट्रेडिशनली क्या होता है कि जो लीडर्स होते हैं वो क्लेम करते हैं कि वो अपने फॉलोवर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। So it is the existence and operation of political party that make this system work. इसमें क्या होता है, जैसे जो पॉलिटिशियंस हुए हैं, जो पॉलिटिकल पार्टी है, दे क्लेम कि वो अपने लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, राइट right? तो आपने क्या किया कि जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे लोगों के, उनके अंडर डेमोक्रे उनके अंडर ब्यूरोक्रेसी को रखा। It was through this system that Weber saw the greatest possibility of check on bureaucracy. ठीक, सिंपल सी बात है, पॉलिटिकल पार्टीज, यहाँ पर लोग हैं, ठीक है, लोगों को रिप्रेजेंट कौन कर रही है, पॉलिटिकल पार्टीज कर रही है। पॉलिटिकल पार्टीज के कौन किसको चेक करेगी, किसको अकाउंटेबल रखेगी, ब्यूरोक्रेसी को। तो इससे क्या होगा, ब्यूरोक्रेसी की पावर एक लिमिट से ज़्यादा नहीं बढ़ पाएगी according to Weber. Leadership recruited and developed in parliament in Weber's view provided the only means of controlling the administration. कि पार्लियामेंट के पास ही इतनी पावर है, वहाँ के पॉलिटिशियंस लीडर इतने अच्छे होने चाहिए कि वो एडमिनिस्ट्रेशन को कंट्रोल कर सके, वो ब्यूरोक्रेसी को कंट्रोल कर सके, ठीक है जी। लेकिन वेबर के बारे में बताया जाता है कि जैसी सिचुएशन थी, जो एम्पिरिकल सिचुएशन है, जैसी सिचुएशन है, वो उन्हें बिलीव करने पे मजबूर करती है कि ब्यूरोक्रेसी अपनी लिमिट से आगे बढ़ेगी, उसका जो फंक्शन है उससे आगे बढ़ेगी, एंड उसके ऊपर आपने एक चेक रखना है, उसको अकाउंटेबल यानी कि उसको लिमिट करना है ब्यूरोक्रेसी की पावर को। तो वो कहते हैं कि पॉलिटिशियंस का एक प्रॉपर सिलेक्शन प्रोसेस होना चाहिए with the capacity for leadership and the control of administrative apparatus. यानी कि लीडरशिप अगर आपकी स्ट्रॉन्ग होगी, अगर अच्छी पॉलिटिकल लीडरशिप है, तो ब्यूरोक्रेसी की आप पावर को लिमिट कर सकते हो।
अब बात करते हैं Critiques of Weber Weber के बारे में। उनको तीन बेसिस पे क्रिटिसिज्म होता है उनका। सबसे पहला कि उनका जो मॉडल था वो मशीन थ्योरी है, क्लोज्ड सिस्टम मॉडल है कि बस वो अपने आप से ही बात करते रहते हैं, उसकी स्ट्रक्चर के बारे में बात करते रहते हैं, ह्यूमन बीइंग को उन्होंने कहीं पे कंसिडर नहीं किया एट्सेट्रा। फिर वो कहते हैं कि ब्यूरोक्रेसी नॉर्मल सिचुएशन में तो ठीक है, स्टेबल एनवायरनमेंट में तो it's okay, but it is unsuitable for an unstable environmental situation. अब जैसे कोविड पेंडेमिक आ गया, ठीक है, ऐसे ही कोई डिजास्टर आ गया, कोई ऐसी सिचुएशन आ गई कि बहुत अनस्टेबल सी सिचुएशन है, इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया, पॉलिटिकल अनरेस्ट चल रहा है कंट्री के अंदर, उस टाइम पर ब्यूरोक्रेसी जो है वो काम नहीं कर पाएगी। थर्ड क्रिटिसिज्म होता है उनका कि जब तक आपने रूटीन वर्क करना है तब तक तो ठीक है, लेकिन अगर मान लो आपने कोई इनोवेशन एंड क्रिएटिविटी वाला काम करना है तो फिर आपकी ब्यूरोक्रेसी डिसफंक्शनल कॉन्सिक्वेंसेस प्रोड्यूस करेगी। वो हम देख भी पा रहे हैं इस चीज़ पे, तो हम भी बिलीव करते हैं कि ब्यूरोक्रेसी और इनोवेशन दो अलग-अलग चीज़ें हैं, मतलब कॉन्ट्राडिक्टरी सी लगती हैं हमें। ओके, सबसे पहले बात करेंगे रॉबर्ट के मर्टन के बारे में। रॉबर्ट के मर्टन क्या कहते हैं कि आपने लोगों पे कंट्रोल किया, ठीक है, कैसे? आपकी ऑर्गेनाइजेशन में मान लीजिए पाँच एम्प्लॉई हैं, उनके बिहेवियर को कंट्रोल करने के लिए आपने रूल्स बनाए। ओके, रूल्स बनाए, अब रूल से आप एक्सपेक्ट करते हो कि ये इतना एटलीस्ट ऐसा बिहेवियर तो करें, इससे रिलायबिलिटी आती है और आप उनके बिहेवियर को प्रिडिक्ट कर सकते हैं, बट इससे फ्लेक्सिबिलिटी नहीं आएगी, वो फिर रूल्स के हिसाब से काम करेंगे। एंड क्या होगा अल्टीमेटली, हमने ये हमारा ऑब्जेक्टिव था, ठीक है, और इस ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए हमने क्या किया, एक रास्ता बनाया कि इस रास्ते पे चलना है हमें, ये बाउंड्री, इससे इतने ही रास्ते पे चलोगे आप बीच में से तो आपका क्या होगा, काम जल्दी होगा। लेकिन हमारे लिए क्या हुआ कि डेस्टिनेशन इंपॉर्टेंट नहीं रही, हमारे लिए रास्ता, इस रास्ते पे चलना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया। मीन्स की बजाय हमें एंड पे फोकस करना है, बट हमारे लिए मीन्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए रेदर देन एंड। और फिर क्या कहते हैं कि जिस, अब इससे क्या होगा कि आपने एफिशिएंसी के लिए ब्यूरोक्रेसी को बनाया था, बट अल्टीमेटली ब्यूरोक्रेसी ही इनएफिशिएंसी ले आएगी in specific instances. Okay, then बात करते हैं एल्विन गार्डनर की, ठीक है, वो कहते हैं कि ब्यूरोक्रेटिक टेक्निक जो है वो अपने आप में कुछ रिएक्शंस प्रोड्यूस करेंगी। जैसे आपने रूल्स बनाए, रूल से क्या होगा, आपने एम्प्लॉय के बिहेवियर को कंट्रोल कर लिया, ठीक है। अब क्या होगा कि मान लीजिए जब भी ज़रूरत पड़ी, आपने मैनेजर क्या करेगा, अपने सबॉर्डिनेट के बिहेवियर को कंट्रोल करने के लिए एक्स्ट्रा रूल बना देगा। उससे क्या होगी, एम्प्लॉयज़ में टेंशन क्रिएट होगी, और टेंशन एम्प्लॉयर और एम्प्लॉयर के बीच में जो टेंशन चल रही है वर्कर और एम्प्लॉय के बीच में, फिर क्या होगा, सॉरी वर्कर और एम्प्लॉयर के बीच में जो टेंशन चल रही है उसकी वजह से जो एक्चुअल आपका ऑर्गेनाइजेशनल गोल है वो कहीं ना कहीं डिस्प्लेस हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, बाकी जो राइटर्स हैं वो कहते हैं कि वेबेरियन मॉडल है ना डेवलपिंग कंट्री के लिए सूटेबल नहीं है। वॉरेन बेनिस कहते हैं कि वो तो इवन ये तक प्रेडिक्ट करते हैं कि ब्यूरोक्रेसी है ना वो ट्वेंटियथ सेंचुरी की इंडस्ट्रियलाइजेशन की डिमांड को फुलफिल करने के लिए बनाया गया था। तो जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे ब्यूरोक्रेसी की बजाय कोई और नया सोशल सिस्टम आ जाएगा। ठीक है, अकॉर्डिंग टू बेनिस वो क्या कहते हैं कि एक इवोल्यूशनरी प्रिंसिपल काम करता है कि हर एज है ना अपने हिसाब से एक नया ऑर्गेनाइजेशनल फॉर्म डेवलप करती है। देन ये ब्यूरोक्रेसी खत्म हो जाएगी और उसकी बजाय एक नया सिस्टम क्रिएट होगा, वो क्या होगा आपका वर्क सिस्टम। ठीक है, टेम्पररी वर्क सिस्टम वहाँ पे काम करेगा, ब्यूरोक्रेसी नहीं होगी। तो वो तो ब्यूरोक्रेसी को ही कहते हैं कि कुछ टाइम के बाद में वो ख़त्म हो जाएगी। फिर आती बात Lloyd Rudolph and Susan Rudolph क्या कहते हैं कि जो आपने फॉर्मल रैशनैलिटी बनाई है ना, दैट मीन्स फॉर्मल रैशनैलिटी कब आती है जब आप रूल्स को फॉलो करते हो। Can contribute to organisational efficiency, but इससे इनइफेक्टिवनेस भी आती है। कैसे कि हमने एलिनेशन एंड रेजिस्टेंस का सोर्स दे दिया उनको कि रूल को ही फॉलो करना है, तो फिर क्या होगा, मेरे लिए इजी हो जाएगा आपको कंट्रोल करना कि ये पर्टिकुलर रूल बना दिया, वो रूल बना दिया। धीरे धीरे क्या होगा कि लोग अथॉरिटी के खिलाफ स्ट्रगल करने लगेंगे, इससे क्या होगा, रेजिस्टेंस क्रिएट होगा, एलिनेशन आएगा। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं क्लाउज ऑफ के बारे में। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट और थोड़ा सा कंफ्यूजन लग सकता है, आपने डिटेल में समझना है। दो तरीके की रैशनैलिटी बताते हैं वो, एक बताते हैं ऑर्गेनाइजेशनल रैशनैलिटी, दूसरा बताता है सिस्टमेटिक रैशनैलिटी। ठीक है, अगर आप ब्लाइंडली अंधे होकर के और मैकेनिकली रूल्स को अप्लाई करते हो, ठीक है, तो क्या है, ऑर्गेनाइजेशनल रैशनैलिटी है। लेकिन सिचुएशन के हिसाब से जो आपका एनवायरनमेंट है उसके हिसाब से जो रिक्वायरमेंट है, जो जैसी सिचुएशन है उसके हिसाब से अगर आप कोई डिसीजन ले रहे हो तो क्या है, सिस्टमेटिक रैशनैलिटी है। क्लियर कि चाहे कुछ भी हो जाए मुझे तो रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करने हैं, वो क्या है, ऑर्गेनाइजेशन रैशनैलिटी। दूसरा, मुझे सिचुएशन को पहले समझना है, फिर देखना है कि रूल वहाँ पे अप्लाई हो सकते हैं कि नहीं हो सकते, that is called systematic rationality. Okay, तो ये कहते हैं कि rule bound bureaucracy system in a developing country is incompatible with the many faceted and complex task of socio economic development. अब आप ये बताओ, ऑर्गेनाइजेशनल रैशनैलिटी काम करेगी इंडिया जैसी कंट्री में? बिकॉज हमारे यहाँ बहुत सारे फैक्टर काम करते हैं, हमारे यहाँ सिर्फ एक फैक्टर नहीं है कि आपको ऑर्डर मिला है, इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको डिसीजन लेते हुए ध्यान में रखनी होती हैं। ओके, तो ये भी एक क्रिटिसिज्म रहा। फिर आता है, ये तो हुई बात मैक्स वेबर के बारे में। अब बात करते हैं कि उन्होंने जो ये स्ट्रक्चर बनाई थी ना ब्यूरोक्रेसी, जैसी उन्होंने जो बात की थी आइडियल टाइप ऑफ ब्यूरोक्रेसी, उसमें और प्रेजेंट डे जो जैसा सिचुएशन हमें देखने को मिलती है, जैसी सिचुएशन, उसमें जेंडर इशू क्या है।
वेबेरियन कहते हैं, सॉरी वेबेरियन मॉडल कहता है कि किसी को क्या पोजीशन मिलेगी ये उसकी क्वालिफिकेशन पे डिपेंड करता है, उसमें एथनिसिटी और जेंडर का कोई रोल नहीं है। ठीक है, एथनिसिटी और gender of employ is of minor concern compare to their formal and technical qualification. Weber कहते हैं कि जैसे जैसे ब्यूरोक्रेसी आगे बढ़ती जाएगी वैसे वैसे सोशल क्लास की लेवलिंग होती जाएगी। ठीक है, ये आइडियल सिचुएशन है, इसमें ना एक्चुअल वर्क कंडीशन क्या है उसके ऊपर बहुत कम ध्यान दिया गया है। लेकिन नए जनरेशन के थ्योरिस्ट आगे आए और उन्होंने इस एस्पेक्ट पे ध्यान दिया कि आपने आइडियल तो बता दिया लेकिन आप रियल बताना भूल गए कि एक्चुअल में क्या काम हो रहा है, एक्चुअल में कैसी सिचुएशन है। वो कहते हैं कि रैशनल तो छोड़ो आप, ब्यूरोक्रेसी में जो जैसी हमने बात की थी ना कि जैसी सोसाइटी होती है वैसी ब्यूरोक्रेसी बनेगी, तो जैसी सोसाइटी है वही प्रेजुडाइसेस आपको ब्यूरोक्रेसी में भी देखने को मिलते हैं। जैसे अमेरिका की अगर हम बात करें, 1869 तक ब्लैक को अलाउ नहीं किया जाता था। जो ब्लैक पीपल होते हैं ना उनको American federal, sorry American federal bureaucracy में काम करने के लिए अलाउ नहीं किया गया। देन जो विमेन होती थी उनको 1967 तक काम करने के लिए अलाउ नहीं किया गया। ठीक है, हिस्टोरिकली जो ब्यूरोक्रेटिक प्रिंसिपल्स है उनको मेल और मेलनेस से एसोसिएट करके पढ़ा जाता है, तो यहाँ पर वीमेन को बिल्कुल एक्सक्लूड कर दिया गया है ब्यूरोक्रेसी से, या फिर अगर उनको इंक्लूड भी किया गया है तो उनको लोअर लेवल पे रखा जाता है। इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में पढ़ते हैं तो हमारे यहाँ equality before law and equality of employment opportunity है, बट दो प्रॉब्लम निकल के आती है। एक तो ये कि हमारे यहाँ सबसे पहली बात तो गवर्नमेंट जॉब में विमेन हैं ही बहुत कम, और दूसरा ये कि जो है ना, जो काम कर रही है गवर्नमेंट में, वहाँ पर जेंडर इक्वलिटी बहुत है। कैसे कि विमेन के पास है ना ऑर्गेनाइजेशन में बहुत कम चांसेस है कि वो आगे बढ़ पाए। यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी स्ट्रक्चर है जिसमें ये सिग्नल दिया जाता है विमेन को that they are not fully valued organisational member, उनको कम समझा जाता है as compare to man. Example देते हैं ये कि 1989 में सिर्फ और सिर्फ 6.6 परसेंटेज ऑफ वीमेन काम कर रही थी सेंट्रल गवर्नमेंट में, चाहे फिर वो गैजेटेड पोस्ट हो चाहे फिर वो नॉन गैजेटेड पोस्ट हो। सेंट्रल गवर्नमेंट सिर्फ और सिर्फ 6.6% वीमेन जो हैं वो काम करती हैं। 1995 में ऑल इंडिया सर्विस की अगर आप बात करते हो तो लेस देन 10% वीमेन वहाँ पर थी। तो हम क्या देखते हैं कि जो पिक्चर सामने आ रही है वो ये कि bureaucracy contribute and reflect the biases of a larger societal context, कि हमारी सोसाइटी में विमेन डिस्क्रिमिनेशन, विमेन के अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन होता है, तो वैसा ही आपको कहाँ देखने को मिलता है, ब्यूरोक्रेसी में भी देखने को मिलता है। ठीक है, आगे बात करते हैं बात हुई Max Weber की पूरी थ्योरी के बारे में। अब थोड़ा सा उनका सिग्निफिकेंस पढ़ लेते हैं कि चलो ठीक है, उन्होंने जो कॉन्सेप्ट दिया वो कुछ हद तक रेलेवेंट है, कुछ हद तक रेलेवेंट नहीं है, बट उनकी थ्योरी अभी भी एक स्टार्टिंग पॉइंट की तरह समझी जाती है कि उनसे आगे आने वाले जो थिंकर थे ना, या तो वो वेबर की थ्योरी को एक्सप्लेन करने में अपना टाइम लगा रहे हैं या फिर वो उसको क्रिटिसाइज़ करने में अपना टाइम लगा रहे हैं। तो ये क्या था, एक स्टार्टिंग पॉइंट बना। और बहुत सारा क्रिटिसिज्म हमें ये शो करता है कि एक्चुअल में जो वेबेरियन फॉर्मुलेशन थी, जो उसकी थ्योरी थी, उसका कितना इंपॉर्टेंट है, वो कितनी इंपॉर्टेंस है उसकी। और जब भी आप उनके वेबर की कोई भी थ्योरी को एनालाइज करते हो, असेस करते हो, तो you have to keep that thing in mind कि उन्होंने ना आइडियल ब्यूरोक्रेसी की बात की है, बट जो प्रेजेंट डे ब्यूरोक्रेसी है ना उसके लिए वो कंसर्न थे। उनको पता था कि ब्यूरोक्रेसी अपनी पावर से ज़्यादा आगे बढ़ेगी, अपनी लिमिट से, अपने फंक्शन से आगे बढ़ेगी, तो उसको कंट्रोल करने के लिए भी उन्होंने कुछ मेथड्स बताए हैं। ओके, तो whenever you are trying to assess the Weber then you have to keep that thing in mind कि उनका आप तो सबसे पहले तो entire corpus of his writing वो पढ़ो कि जितने उन्होंने बताया, स्पेशली उनकी पॉलिटिकल राइटिंग पढ़ो। देन जब आप उनकी पॉलिटिकल राइटिंग पढ़ते हो ना तो आपको पता चलता है कि वेबर है ना वो एक ब्यूरोक्रेसी के क्रिटिक्स हैं कि प्रेजेंट डे ब्यूरोक्रेसी में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन हम एक आइडियल ब्यूरोक्रेसी बना सकते हैं। ये उनका कॉन्टेक्स्ट है। ऐसा नहीं है कि ब्यूरोक्रेसी में बहुत अच्छी बातें हैं और आगे जा कर के ब्यूरोक्रेसी ऐसी हो जाएगी, नहीं, प्रेजेंट डे ब्यूरोक्रेसी में प्रॉब्लम्स हैं, बट अगर ऐसे प्रिंसिपल्स, ऐसी चीज़ें अपनाई जाए तो we can create an ideal type of bureaucracy. Okay, तो वो रैशनैलिटी को फोकस नहीं करते, एक्सक्लूसिव रैशनैलिटी को इतना ज़्यादा स्पोक्समैन नहीं है, वो स्पोक्स पर्सन नहीं है, बल्कि वो एक ब्यूरोक्रेसी के क्रिटिक्स हैं। ठीक है, तो इसी के साथ ये चैप्टर खत्म होता है। मिलते हैं नए चैप्टर के साथ जल्दी। Till then take care and thank you so much.